Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 24th of April 2021. तो गाइज आज है तारीख 24 अप्रैल 2021 और है सैटरडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। और देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाकर आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हम लोग आज मैप का क्वेश्चन नहीं लेंगे क्योंकि आज काफ़ी सारे हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो आज सुबह वीडियो नहीं आ पाया, काफ़ी लेट हो चुका है वीडियो का। ऑलमोस्ट जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो 9:44 हो रहे हैं, तो सुबह बहुत बुरी हालत थी, उस वजह से वीडियो की रिकॉर्डिंग नहीं कर पाया। मेडिसिन लिए थोड़ा सा आराम है, तो यहाँ पे हम लोग वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। और आ, मैंने सोचा हम एक छोटा सा ओवरव्यू तो दे ही देता हूँ, अगर आप लोगों को मैं क्लियर नहीं कर पाऊँ डिटेल में तो एक छोटा सा ओवरव्यू तो दे ही देना चाहिए क्या चल रहा है। वैसे कोशिश ये रहेगी मैं डिटेल में आप लोगों को सारी चीज़ें बता दूँ। ओके, now manage कर लेना आज की वॉइस को, आज वॉइस काफ़ी ख़राब हो गई है। तो यहाँ पे पहला आर्टिकल बात करता है fifty nine sorry fifteen COVID nineteen patient जो हैं उनकी डेथ हो चुकी है फायर की वजह से। हॉस्पिटल्स के अंदर <coughs> सॉरी हॉस्पिटल्स के अंदर फायर वगैरह देखने को मिल जाती है, उसकी वजह से भी बहुत सारी डेथ देखने को मिल जाती हैं। इस टाइप का एक एडिटोरियल भी आया है। देखो, हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट नहीं है ये, लेकिन हम लोग छोटा सा आइडिया रख सकते हैं। तो हॉस्पिटल्स के अंदर फायर हुई है और उसके बाद यहाँ पे जो कोविड पेशेंट्स हैं उनकी डेथ हुई है, उससे रिलेटेड ये पहला आर्टिकल है। सेकंड आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में भी बात करेंगे, लेकिन वो हम कल करने वाले हैं। यहाँ पे मैं बता दूँ जो ऑक्सीजन सप्लाई है वो थोड़ी सी कम हो चुकी है, ऑक्सीजन शॉर्टेज हो चुका है, उसकी वजह से दिल्ली हॉस्पिटल्स के अंदर काफ़ी सारे लोगों की जान चली गई है। लगभग यहाँ पे डेटा बताया जा रहा है 25 लोगों की डेथ हो गई है और ऑक्सीजन काफ़ी शॉर्टेज हो चुका है। आप पूरा न्यूज़पेपर देखोगे तो उसके अंदर ऑक्सीजन क्राइसिस से रिलेटेड पूरा का पूरा भरा पड़ा है। <coughs> नाउ यहाँ पे हम लोग बात करते हैं ऑक्सीजन को लेकर। कल मैं इसके ऊपर एक थोड़ा सा डिटेल वीडियो बनाऊंगा, क्या क्या है ऑक्सीजन सिलेंडर, क्या है मेडिकल ऑक्सीजन, ठीक है। हेल्थ सही रही तो कल द हिंदू न्यूज़पेपर सुबह हम लोग अपलोड करेंगे अपने टाइम पर, और उसके अंदर मैं समझाऊंगा ये ऑक्सीजन सिलेंडर्स के बारे में, ठीक है। ये क्या है, मतलब ऑक्सीजन हमारी एक शॉर्टेज कैसे हो जाती है, इंसान को क्यों ज़रूरत पड़ती है सिलेंडर की, सिलेंडर के अंदर क्या होता है, कैसे उस सिलेंडर के अंदर गैस भरते हैं, ये सब मैं कल एक्सप्लेन करने वाला हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल होने वाला है। नाउ आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आप देख पाओगे जैसे जैसे क्राइसिस बढ़ रहे हैं उस टाइप में सरकार ने थोड़ा बहुत रिलीफ दिया है। कैसे? सेंटर ने यानी केंद्र सरकार ने अलॉट कर दिया है पाँच किलो अनाज। किसको? जो पुअर पीपल हैं, पुअर सेक्टर के अंदर आते हैं, उन लोगों को पाँच किलो अनाज दिया जाएगा, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। और ये सब किस स्कीम के अंडर में दिया जाएगा? एक स्कीम है जिसके बारे में हम लोग काफ़ी बार चर्चा कर चुके हैं, वो है P M G K A Y यानी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। तो इस स्कीम के थ्रू हम लोग जो है जो फाइव के जी ग्रेन्स हैं वो प्रोवाइड करवाने वाले हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे जो आउटले है, कितना कॉस्ट लग रही है, लगभग छब्बीस हज़ार तक यहाँ पे कॉस्ट लगाई जा रही है, क्योंकि हम लोगों ने पिछले साल देखा था बहुत सारे क्राइसिस आ गए थे, फूड के अंदर शॉर्टेज होना काफ़ी मतलब कहते हो शर्मिंदा वाली बात होती है। <coughs> तो उसकी वजह से हम लोग पहले स्टेप उठा रहे हैं कि जो फूड है उसको हम प्रॉपर तरीके से जो है प्रोवाइड करवाएंगे पुअर सेक्टर के लोगों को। नाउ रेलवेज़ वगैरह भी चलवा दी गई हैं जिससे कि ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन टैंकर को टाइम टू टाइम पहुंचाया जाए कहाँ पर, जहाँ पर इनकी ज़रूरत है। तो अभी हम लोग इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा। नाउ आगे बढ़ते हैं, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे देख पा रहे होंगे, बोला जा रहा है यूके का जो कोविड नाइन्टीन का स्ट्रेन था वो दिल्ली के अंदर काफ़ी हद तक बढ़ता हुआ नज़र आया है। यूके का स्ट्रेन कौन सा था मैं आपको बता दूं, यूके का मैं काफ़ी बार पढ़ा भी चुका हूँ, वो है B point one point one seven, ठीक है, B point one point one point seven करके ये यूके का स्ट्रेन है। और इंडिया के अंदर अभी जो डबल म्यूटेंट था उसका क्या था, B point one point six one seven था, और अभी यहाँ पे ट्रिपल म्यूटेंट भी आ चुका है। उसके बारे में द हिंदू ने अभी तक कवर तो नहीं किया है, लेकिन ट्रिपल म्यूटेंट भी आ चुका है, उसका नाम है B point one point six one eight, ठीक है। तो शायद सिक्स वन एट है या फिर सिक्स वन नाइन है, मुझे क्लियर नहीं हो रहा है, तो मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में। नाउ जो ट्रिपल म्यूटेंट है वेस्ट बंगाल के अंदर सबसे ज़्यादा देखने को मिला है, आगे हम लोग उसके बारे में चर्चा करेंगे। <coughs> नेक्स्ट जो है यहाँ पर एक आर्टिकल देखने को मिला है, जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं S A Bobde, Sharad A Bobde साहब, अब ये जा रहे हैं, इनका टेन्योर पूरा हो चुका है, एक नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आएंगे। हमने बहुत ही बार कवर किया है, काफ़ी न्यूज़ के अंदर है। तो ये जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं आज के टाइम पर शरद ए बॉबडे साहब, ये जा रहे हैं, ठीक है। और ये कौन से चीफ जस्टिस हैं, ये फोर्टी सेवन्थ नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। और जो अब आने वाले हैं वो हैं जस्टिस एन वी रमना, और वो होंगे फोर्टी एट्थ, ठीक है, ये फोर्टी सेवन्थ है शायद, वो फोर्टी एट्थ होंगे। जो नए चीफ जस्टिस आएंगे वो होंगे फोर्टी एट्थ, ठीक है, इसके बारे में ध्यान रखना। और यहाँ पे क्या बोला गया है, देखो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अभी के टाइम पर शरद बॉबडे साहब जा रहे हैं, इन्होंने तमिलनाडु को आप कह सकते हो बोला है कि एक जो प्लांट को बंद कर दिया गया था उस प्लांट को वापस से रीओपन करा जाए, ताकि जो मेडिकल ऑक्सीजन्स वगैरह हैं उनको क्रिएट किया जा सके और जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं आज के टाइम पर उनको सॉल्व किया जा सके। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर एक आर्टिकल है, अगेन बिल्कुल सेम आर्टिकल है जो कि हमने अभी डिस्कस किया था, chief justice of India Bobde, इनका टेन्योर हो चुका है ख़त्म, और ये forty seventh chief justice of India है, ठीक है, जो हमने अभी डिस्कस किया। और जो नए वाले होंगे जस्टिस एन वी रमना, वो होंगे फोर्टी एट्थ। ओके, ना उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो अभी जो है हमारे पीएम और दिल्ली के सीएम तो मोदी जी और केजरीवाल जी के बीच में जो है दोनों के बीच में मीटिंग हुई है और यहाँ पे डिस्कशन करने का एक तरीके से यही पॉइंट ऑफ व्यू था कोविड नाइन्टीन का कैसे कंट्रोल करें, ऑक्सीजन की सप्लाई को देखा जाए। तो यहाँ पे जो केजरीवाल हैं इनका ये द्वारा यहाँ पे स्टेटमेंट रखा गया, जो ऑक्सीजन की सप्लाई वगैरह है इस पूरी चीज़ों को आर्मी के हाथ में सौंप देनी चाहिए, तब चीज़ें बेटर तरीके से बढ़ने वाली हैं। उसके बाद आएंगे पेज नंबर नाइन के ऊपर, मैं जल्दी जल्दी एक ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है, ज़्यादा मैं लंबा वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकता हूँ, मैं कैपेबल नहीं हूँ उसके। नाउ यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पर पेज नंबर टेन के ऊपर एक आर्टिकल देखने को मिलेगा, जो ऑक्सीजन ऑक्सीजन की काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, उसकी वजह से ऑक्सीजन ट्रेन्स चलाई गई हैं। अब आपका होगा ऑक्सीजन ट्रेन्स मतलब कि ऑक्सीजन ट्रेन के अंदर भर के जाएगा, ऐसा नहीं है। ऑक्सीजन की जो ट्रेन है ये आप देख पाओगे इस तरीके से ट्रेन होगी, इसके ऊपर टैंकर ऐसे रख के जा रहे हैं, जो जो स्टेट्स यहाँ पर शॉर्टेज है वहाँ वहाँ पर ये टैंकर्स पहुँचाए जा रहे हैं। अब मैं कल आपको समझाने वाला हूँ इस टैंकर के अंदर हम लोग ऑक्सीजन को कैसे भरते हैं। याद रखना इस टैंकर के अंदर एक लिक्विड ऑक्सीजन होता है, फिर उसको हम लोग ऑक्सीजन सिलेंडर में भरते हैं, जो आज के टाइम पर काफ़ी शॉर्टेज आप देख पाओगे। ऑक्सीजन सिलेंडर के अंदर हम लोग इस जो है ऑक्सीजन को भरते हैं, लेकिन वो गैस फॉर्म में कन्वर्ट करके कैसे करते हैं सब कुछ मैं डिस्कस करने वाला हूँ कल। कल का इंटरेस्टिंग लेक्चर होने वाला है। उसके बाद कंट्री के टोटल केसेस के में बताया गया है थ्री पॉइंट फोर लाख क्रॉस कर चुका है और लगभग ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से ज़्यादा डेथ हो चुकी हैं, उसके बारे में बताया गया है। जो ग्राफ है वो लगातार इंक्रीज़ होता जा रहा है और ख़ास बात तो यह है हर दिन एक नया स्पाइक रिकॉर्ड बन रहा है, मतलब कि ये आज का खुद का एक पूरा का पूरा रिकॉर्ड सेट हो चुका है। तो मतलब हाईएस्ट है, कल जो निकल कर आएगा इससे ज़्यादा होता है तो कल का वो हाईएस्ट हो जाएगा इस पूरे एरा में। नाउ पेज नंबर इलेवन पर आएंगे तो यहाँ पर पूरा एडवर्टीजमेंट भरा हुआ पेज है। पेज नंबर ट्वेल्व पर भी एडवर्टीजमेंट ही भरा हुआ पेज है। थर्टीन पर बात करेंगे तो यहाँ पे जो प्रोटेस्ट देखने को मिले म्यांमार के अंदर, अब जो है आसियान की मीटिंग होने वाली है। अब इस मीटिंग में म्यांमार भी जाएगा, म्यांमार भी पार्ट है आसियान का, सभी लोगों को मालूम होगा, काफ़ी बार हम डिस्कस कर चुके हैं। आसियान फिर से न्यूज़ में आएगा, हम लोग डिटेल में जाएंगे, लेकिन यहाँ पे मैंने काफ़ी नोट्स भी बनवा रखे हैं आसियान के बारे में, डिटेल में बताया था। नाउ यहाँ पे बात क्या हो रही है, जो म्यांमार है उसमें काफ़ी प्रोटेस्ट देखने को मिले हैं। अभी क्यों मिले हैं, क्योंकि एक फरवरी को हुआ था मिलिट्री को, यानी तख्ता पलट देखने को मिला था, जिसमें जो आर्मी है उसने क्या कर दिया था, जो वहाँ की सरकार है, जो डेमोक्रेसी थी, उसको हटाकर अपने कंट्रोल में पूरा म्यांमार ले लिया था, जो कि आज के टाइम पर ये चल ही रहा है। उसके प्रति लोग काफ़ी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आज के टाइम पर भी लोग नहीं चाहते कि वहाँ पर मिलिट्री कू देखने को मिले, तख्ता पलट देखने को मिले, ठीक है। तो उसको लेकर यहाँ पे प्रोटेस्टिंग वगैरह हो रही है। आई होप आप लोगों को म्यांमार की सिचुएशन के बारे में क्लियर है। नाउ उसके बाद <coughs> उसके बाद <coughs> सॉरी नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे बात करते हैं, Japan to host joint drill with US and France. तो जापान जो है एक तरीके से कॉपरेशन बढ़ा रहा है यूएस और फ्रांस से, ताकि जो है चाइना को टैकल करा जा सके, क्योंकि चाइना एक बहुत बड़ा थ्रेट बन चुका है बहुत सारी कंट्रीज़ के लिए। फॉर एग्जांपल जापान के लिए भी एक थ्रेट बन चुका है। तो यहाँ पर जापान मिलकर काम कर रहा है किसके साथ, यूएस और फ्रांस के साथ मिलकर।
नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे देख पाओगे, रशिया ने स्टार्ट किया है अपने जो भी ट्रूप्स फंसे हुए हैं यूक्रेन के अंदर उनको वापस से निकालना यूक्रेन बॉर्डर से, क्योंकि अभी हमने देखा था हाल ही में रशिया और <laughs> यूक्रेन के बीच में बहुत सारी डिस्प्यूट्स क्रिएट हुए क्रिएट हुए और जो है उसमें यहाँ पर रशिया ने काफ़ी सारी अपने ट्रूप्स भेज दिए थे यूक्रेन में। नाउ अब यहाँ पर उनको विड्रॉ करने की बात की गई है और जो रिलेशंस हैं उनको ईजिली यहाँ पे क्रिएट करने की कही गई है। और उसके बाद पेज नंबर फोर्टीन के ऊपर ऊपर आएंगे, that is business section. यहाँ पे बात करी गई है एसबीआई ने एक जीडीपी का फोरकास्टिंग करी थी, ठीक है, फोरकास्टिंग करी थी कि हमारी कंट्री में जो जीडीपी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी इकॉनमी है, वो ग्रो होती हुई नज़र आएगी। लेकिन अब वो जो टारगेट सेट किया था उस टारगेट को कर दिया है हम लोगों ने कम, क्योंकि सिचुएशन अभी भी काफ़ी बुरी हो चुकी है, अगेन केसेस लगातार इंक्रीज़ हो रहे हैं, तो फिर उसकी वजह से टारगेट कर दिया है कम। पहले क्या टारगेट था, पहले टारगेट था 14.3 परसेंट का, लेकिन अब उसको कम करके 10.4 परसेंट कर दिया है कि इतने परसेंट से हमारी जीडीपी ग्रो होगी। ऑब्वियस सी बात है, ये फोरकास्टिंग है, एक भविष्यवाणी करी गई है कि होगी नहीं होगी वो आगे हमारी सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। चलो चलते हैं अपने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ। नाउ पेज नंबर सिक्स के ऊपर आते हैं, that is editorial. Important editorial ज़्यादा है नहीं यहाँ पे। अगेन कोविड क्राइसिस के बारे में बताया गया है, सेकंड वेव देखने को मिली, थर्ड वेव देखने को मिली, उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, ठीक है। जो गरीब लोग हैं वो काफ़ी डाउन में आ चुके हैं, लेकिन अभी भी अगर लॉकडाउन लग जाता है जो मिडिल मैन है वो और डाउन चले जाएंगे, जो अपर साइड वाले थे वो और डाउन आ जाएंगे, जो गरीबी के अंदर थे वो तो बाहर ही निकल जाएंगे। तो इस तरह की सिचुएशन देखने को मिलेगी कोविड क्राइसिस की वजह से। तो यहाँ पर सबसे बड़ी कमी क्या है, वो है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर। जब तक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को हम लोग डेवलप नहीं कर पाएंगे, उसको बिल्डअप नहीं कर पाएंगे, तब तक कुछ काम नहीं हो पाएगा सही से। तो हमें हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, क्योंकि आने वाले टाइम पे भी हम लोग को बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखने को मिल सकती हैं। और यहाँ पे उसके बारे में डिस्कशन किया गया ऑक्सीजन क्राइसिस के बारे में, कि जो ऑक्सीजन है वो कम पड़ रही है, तो उसके लिए सरकार को क्या क्या स्टेप्स उठाने चाहिए। सरकार ने स्टेप्स उठाए भी हैं कि जो ऑक्सीजन टैंकर हैं उनको मंगाए भी हैं बाहर से, और साथ ही साथ जो ऑक्सीजन टैंकर हैं इनको भेजा गया है। और मैं एक चीज़ बता दूं, हमारे पास ऑक्सीजन टैंकर हैं सिर्फ सात हज़ार और नीड हम लोगों को पंद्रह हज़ार के आसपास की ज़रूरत है। और देखो जब तक ये ऑक्सीजन टैंकर नहीं बढ़ पाएंगे तब तक ऑक्सीजन क्राइसिस यहाँ पर देखने को मिलेगा। एक चीज़ मैं बता दूँ, देखो हमारी कंट्री में ऑक्सीजन की कमी नहीं है, हमारी कंट्री में कमी है तो उन टैंकर्स की कमी है जो कि इन ऑक्सीजन को इधर से उधर लेकर जाएंगे, ठीक है, क्योंकि इन टैंकर्स को अच्छी तरीके से बनाया जाता है जो कि ऑक्सीजन को लिक्विड पर मेनटेन करके रखता है। We will discuss tomorrow. Now आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर एक आर्टिकल देखने को मिलेगा, बोला गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में। देखो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को स्टेप उठाना चाहिए किस चीज़ को लेकर, जो वेस्ट बंगाल के अंदर इलेक्शंस की रैलीज देखने को मिली हैं उसके प्रति, क्योंकि देखो अभी यहाँ पे आपको मालूम होगा कि ट्रिपल म्यूटेंट देखने को मिला है, ट्रिपल म्यूटेशन यानी तीसरा एक बड़ा बदलाव देखने को मिला है कोविड नाइन्टीन के अंदर। और वो कहाँ पर पाया गया है, वो पाया गया है वेस्ट बंगाल के अंदर। और वो ऐसा म्यूटेंट है जो कि किसी की इम्यूनिटी वगैरह से भी नहीं डरता है, अगर आप इम्यून सिस्टम आपका स्ट्रॉन्ग है तब भी वो अटैक करेगा, ठीक है। और आप देख पाओगे रैलीज वगैरह काफ़ी हद तक निकल रही हैं। तो यहाँ पे ऑथर जो बोल रहा है मैं आपको वही चीज़ें बता रहा हूँ। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने यहाँ पर डिसीजन लिया कि अब यहाँ पर इन चीज़ों को रोका जाएगा। वेस्ट बंगाल जो असेंबली इलेक्शंस हैं उन पर भी यहाँ पर थोड़ी सी रोक लगाई जाएगी, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है बहुत सारी यहाँ पे प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। और यहाँ पे बोला गया है कि जो ये मीटिंग होगी इसको अटेंड करेंगे, 500 से ज़्यादा लोग इसको अटेंड नहीं करेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ बंगाल हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर आज के टाइम पर कोई रोबस्ट सिचुएशन में नहीं है, मतलब स्ट्रॉन्ग नहीं है, ठीक है। तो आज के टाइम पर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर तो अच्छा है नहीं वहाँ पर, उसकी वजह से कोविड के केसेस लगातार बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और उस उसके बाद हम लोगों को एक और म्यूटेंट देखने को मिल गया, वो है triple mutant triple mutant triple mutation, और उसकी वजह से भी सबसे ज़्यादा ये केसेस हम लोगों को बढ़ते हुए नज़र आए। और अगर हम लोग बातें बात करें वेस्ट बंगाल की, जो है वेस्ट बंगाल का ही हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब है, तो ऐसा नहीं है यार। देखो हमारे काफ़ी सारे स्टेट्स हैं जहाँ पर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और इसके ऊपर हमें आज के टाइम से ही काम करना पड़ेगा, अदरवाइज़ जो है बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होने वाली हैं। उसके बाद नेक्स्ट एक आर्टिकल यहाँ पर दे रखा है, यहाँ पे बोला गया है पंचायती राज के बारे में। तो आज पंचायती राज डे है, ठीक है, तो 24 अप्रैल को हम लोग मनाते हैं पंचायती राज डे। देखो अब यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट ये करूँगा और रिक्वेस्ट भी करूँगा कि इस आर्टिकल को आपको लक्ष्मीकांत की बुक से पढ़ना है। लक्ष्मीकांत की बुक में आपको पूरा पंचायती राज डिटेल में दे रखा है, डी पी एस पीस पढ़ना, ठीक है, तो वहाँ पर आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो इसके बारे में बना दूंगा वीडियो। तो अभी यहाँ पर जो है अभी मैं कैपेबल नहीं हूँ उसको थोड़ा सा डिटेल में बनाने के लिए, क्योंकि बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी अभी कि सर एक छोटा सा वीडियो बना दो, हम लोगों को एक ओवरव्यू मिल जाएगा, तो उसके बेसिस पे मैंने एक ओवरव्यू वाला वीडियो बना दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला आर्टिकल आप लोगों को लक्ष्मीकांत पॉलिटी से पढ़ना है, क्योंकि देखो इस आर्टिकल में कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट वो क्या है, 24 अप्रैल है, तो वहाँ पर पंचायती राज डे मनाते हैं। लेकिन इस आर्टिकल का इस्तेमाल आप लोग अपने एग्जाम में नहीं कर सकते, इसमें कुछ भी चीज़ें नहीं है। और इस्तेमाल क्या करना है, आपको बुक का इस्तेमाल करना है। पॉलिटी की लक्ष्मीकांत की बुक उठाओ और वहाँ से पढ़ो, क्वेश्चन वहाँ से बनेगा, ओके, स्टैटिक पोर्शन से। तो गाइस इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। लो यहाँ पे आप देख पाओगे ग्राउंड सेवन ग्राउंड जीरो आता है सैटरडे में, तो सैटरडे में ग्राउंड जीरो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता है, आप इजीली छोड़ सकते हो। उसके बाद एक आर्टिकल ये जो है हॉस्पिटल्स के अंदर आग लग गई है, जिसकी वजह से कोविड पेशेंट की डेथ हो गई है, उसके बारे में बताया गया है। फिलहाल जो है यहाँ पर ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है क्या क्या चीज़ें हैं और एक ओवरव्यू मैंने आप लोगों को दे दिया है। डिटेल में ज़रूरत पड़ेगी तो जो आर्टिकल आएगा आगे रिलेशन में हम लोग उसको डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.